दोस्तों स्टॉक मार्केट की अगर हम बात करते हैं तो 17,000 से ऊपर निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है और ये एक अच्छा टाइम है उन mutual fund से निकलने का जो काफ़ी ख़राब परफॉर्म कर रहे हैं और जो लॉन्ग टर्म में अच्छी रिटर्न्स इन्वेस्टर को जनरेट करके नहीं दे पाए हैं। और दोस्तों काफ़ी टाइम से इस वीडियो की रिक्वेस्ट आ रही थी, आज से पाँच छः महीने पहले मैंने इस वीडियो पर बात की थी जब हमने बात की थी उन flexi cap funds के बारे में जो परफॉर्म नहीं कर रहे थे और उनसे आपको टाइमली निकल जाना चाहिए था। तो आज दोस्तों हम फिर से देखेंगे कि आज के सिनेरियो के हिसाब से वो कौन से कुछ flexi cap funds हैं जो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, और आप भी इसी तरीके से अपने अपने mutual funds को एक बारी ज़रूर चेक करिए और वो mutual funds जो लॉन्ग टर्म में आपको परफॉर्मेंस नहीं निकाल कर दे पा रहे हैं उनसे आप एग्जिट करने के बारे में ज़रूर सोचिए। तो दो तीन चीज़ें आपको ज़रूर देखनी है किसी भी फंड में। एक तो जो उसकी तीन साल छः पाँच साल की रिटर्न्स हैं वो क्या बेंचमार्क को बीट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। देखिए अगर छः आठ महीने से कोई फंड अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहे तो कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अगर वो लॉन्ग टर्म में परफॉर्म नहीं कर पा रहा है तो आपको ऐसे फंड से निकलना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और साथ में अगर उनकी एक्सपेंस रेशोज ज़्यादा है तो ये चीज़ और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं वो कुछ फंड्स जो यहाँ पर बहुत ख़राब परफॉर्म कर रहे हैं और आपको इन फंड से निकल जाना चाहिए फ्लेक्सी कैप कैटेगरी के।
तो दोस्तों सबसे पहला फंड इस कैटेगरी में आ जाता है एच डी एफ सी का flexi cap fund. अगर हम इस फंड की रिटर्न्स यहाँ पर देखते हैं, हम रोलिंग रिटर्न को हम यहाँ पर कंपेयर करने वाले हैं बेंचमार्क की रिटर्न से। तो अगर आप यहाँ पर 3 सालों की रोलिंग रिटर्न्स देखेंगे और इसको बेंचमार्क की रिटर्न से कंपेयर करेंगे तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि लगातार ये फंड अंडर परफॉर्म करता हुआ दिख रहा है। आप अगर देखेंगे 2017 से 2020 के पीरियड में देखेंगे तब भी ये अपने बेंचमार्क को बीट नहीं कर पा रहा था फंड। और अगर आप थोड़े आगे चलेंगे और आप जून में देखेंगे, जनवरी 2018 से जनवरी 2021 देखेंगे तब भी लगभग 4% का गैप इसके, इस फंड और इसके बेंचमार्क इंडेक्स की रिटर्न में दिखता है। और अगर आप प्रेजेंटली पिछले 3 सालों की रिटर्न्स इसकी देखेंगे तो भी लगभग 2% का गैप दिख रहा है, तो यानी कि ये 2% कम रिटर्न जनरेट कर पा रहा है अगर आप इसके बेंचमार्क इंडेक्स से कंपेयर करते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम इस फंड की यहाँ पर बात करें इसकी एक्सपेंस रेशो पे, तो आप देखेंगे काफ़ी हायर साइड पे एक्सपेंस रेशो दिखती है 1.07%। और अगर हम इसके यहाँ पर एसेट अंडर मैनेजमेंट की भी बात करें तो 26,000 करोड़ के आसपास की एसेट अंडर मैनेजमेंट इसकी दिखती है, यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट भी काफ़ी ज़्यादा है, एक्सपेंस रेशो भी ज़्यादा है और लगातार ये फंड उसके बावजूद भी अपनी बेंचमार्क इंडेक्स है उसको बीट नहीं कर पा रहा है। वहीं दोस्तों दूसरे फंड पे अगर हम चलते हैं तो दूसरा फंड यहाँ पर आ जाता है मोतीलाल ओसवाल का flexi cap fund. अगर हम इसकी रिटर्न्स पे दोस्तों यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको वही चीज़ देखने को मिलेगी कि लंबी, लंबे टाइम से यहाँ पर इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। अगर आप दोस्तों यहाँ पर भी देखेंगे, प्रेजेंटली देखेंगे पिछले 3 सालों की रोलिंग रिटर्न, तो लगभग आधी रिटर्न इसने अपने बेंचमार्क इंडेक्स से दी है, इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 17% के आसपास की रिटर्न दी है, वहीं इस फंड ने 8.45% के आसपास की रिटर्न दी है। अगर आप थोड़ा पीछे चलते हैं, आप एक साल और पीछे चलते हैं यहाँ पर, तो आप देखेंगे जुलाई 2018 से दो, जुलाई 2021 के रिटर्न्स भी देखेंगे तो उस टाइम पे भी लगभग 5% के आसपास की रिटर्न में गैप दिख रहा था। जो निफ्टी 500 जो इसका बेंचमार्क इंडेक्स है वो 14% के आसपास की रिटर्न दे रहा था, वहीं ये फंड 9.62% के आसपास की रिटर्न उस टाइम पे जनरेट कर रहा था। तो लगातार अंडर परफॉर्मेंस इस फंड के द्वारा भी आप देख सकते हैं कि बहुत लंबे टाइम से अंडर परफॉर्मेंस लगातार बनी हुई है और ये अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहा है। तो जब मार्केट थोड़ा अभी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो आपके लिए अच्छा मौका है ऐसे फंड से निकलने का। तो आप अगर यहाँ पर दोस्तों इसकी हम एक्सपेंस रेशो पे बात करें तो यहाँ पर भी आप एक्सपेंस रेशो देखेंगे 1% से ज़्यादा की एक्सपेंस रेशो है। एक फंड जो लगातार अंडर परफॉर्मेंस दिखा रहा है वहां पर एक्सपेंस रेशो इतनी हायर साइड पे होना, और उसके अलावा एसेट अंडर मैनेजमेंट देखते हैं तो 9700 करोड़ के आसपास है। तो यानी कि एक्सपेंस रेशो भी ज़्यादा है, एसेट अंडर मैनेजमेंट भी ज़्यादा है और जो फंड की परफॉर्मेंस है वो भी लगातार वो अंडर परफॉर्म दिख रहा है। तो ऐसे फंड दोस्तों अगर आपकी म्यूचुअल फंड्स में भी शामिल हैं तो आपको जल्दी से जल्दी ऐसे फंड से निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये चीज़ आप अपने जितने भी पोर्टफोलियो में जितने भी फंड्स हैं उसमें कर सकते हैं और आप चेक कर सकते हैं कि क्या आपका जो फंड है वो परफॉर्म कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। अब दोस्तों अगर हम तीसरा फंड यहाँ पर फ्लेक्सी कैप कैटेगरी का देख लें तो तीसरे फंड की तरफ अगर हम चलते हैं तो तीसरा फंड आ जाता है एचएसबीसी का फ्लेक्सी कैप फंड। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम इस फंड की परफॉर्मेंस यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर भी दोस्तों आप देखेंगे कि एक लंबे पीरियड में लगातार अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। अगर आप जून जुलाई 2017 से जुलाई 2020 के पीरियड में देखेंगे तब भी ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहा था। उस टाइम पे इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 2.7% की रिटर्न दी थी, वहीं इस फंड ने नेगेटिव रिटर्न दी थी। थोड़ा और आगे चलते हैं, मार्च 18 से मार्च 21 के पीरियड में देखते हैं तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिल रहा है कि इस फंड के जो बेंचमार्क इंडेक्स है उसने 12.36% की रिटर्न दी थी, इस फंड ने 9% के आसपास की रिटर्न दी थी। प्रेजेंटली भी अगर दोस्तों आप देखते हैं तो 2% की रिटर्न यहाँ पर गैप दिखता है। 16.4% के आसपास के रिटर्न इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने दिए, वहीं इस फंड ने 14.41% की रिटर्न दी है। तो यहाँ पर भी दोस्तों लॉन्ग टर्म में अंडर परफॉर्मेंस दिखती है अगर आप कंपेयर करते हैं रोलिंग रिटर्न्स को बेंचमार्क की रिटर्न से। अब इसकी अगर हम यहाँ पर वो देख लेते हैं एक्सपेंस रेशो, तो एक्सपेंस रेशो की अगर आप बात करेंगे, आप एक्सपेंस रेशो देखिए 1.38% की, तो एक्सपेंस रेशो भी यहाँ पर ज़्यादा दिखती है। हालांकि ये फंड बहुत ज़्यादा फेमस फंड नहीं है, तो एसेट अंडर मैनेजमेंट सिर्फ 390 करोड़ के आसपास है। तो दोस्तों ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो मैं आपको देकर समझाना चाहता हूं कि आपको कैसे एक बारी देखना ज़रूरी है कि आपका जो फंड है कहीं वहां पर भी एक लॉन्ग टर्म में अंडर परफॉर्मेंस तो नहीं दिख रही। अगर देखिए 6-8 महीने साल भर की अंडर परफॉर्मेंस है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, हर फंड में हो सकती है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म में परफॉर्मेंस कम दिखती है तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उस फंड से जल्दी से जल्दी निकलने के बारे में सोचें। आखिरी फंड जो हम दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे आज, वो आ जाता है kotak flexi cap fund. अगर हम इस फंड की रिटर्न्स पे यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों देखने की क्या बात है कि यहाँ पर जो अंडर परफॉर्मेंस है ये कुछ टाइम से दिख रही है। अगर आप अभी प्रेजेंटली देखेंगे तो दो परसेंट के आसपास की रिटर्न का गैप दिखता है। निफ्टी 500 ने 16.45% के रिटर्न दिए तीन सालों में पिछले, वहीं इस फंड ने 14.1% के आसपास की रिटर्न दी है। थोड़ा और पीछे चलते हैं हम, छह महीने पीछे चलते हैं लगभग। छह महीने पहले भी दोस्तों ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट नहीं कर पा रहा था, तो यहाँ पर भी परफॉर्मेंस जो है वो लैग होती हुई दिख रही है। वहीं अगर आप थोड़ा और पीछे चलते हैं, हम एक साल पीछे चलते हैं, तो आप देखेंगे कि लगभग अपने बेंचमार्क इंडेक्स जैसी ही रिटर्न्स ये जनरेट कर रहा था। और अगर आप थोड़ा और पीछे चलेंगे तो आप देखेंगे कि ये स्लाइटली उस टाइम पे, यानी कि आज से एक डेढ़ साल पहले तक ये फंड अपने जो बेंचमार्क इंडेक्स था उसको बीट कर पा रहा था, लेकिन पिछले एक डेढ़ साल से जो इसकी तीन साल की परफॉर्मेंस है वो यहाँ पर खराब होती हुई दिख रही है। तो दोस्तों यहाँ पर भी एक अंडर परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल रही है और तीन साल के पीरियड में अंडर परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। एक साल छह महीने में अगर अंडर परफॉर्मेंस है तो इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन इतने लॉन्ग टर्म में अगर अंडर परफॉर्मेंस आ जाती है तो यहाँ पर सोचने वाली बात है कि क्या आपको इस फंड के साथ बने रहना चाहिए या इस फंड से आपको निकल जाना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों एसेट अंडर मैनेजमेंट आप देखिए 36,000 करोड़ के आसपास हो चुका है। काफी सारे लोग parag parikh flexi cap fund जिसका जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो 20,000 करोड़ है, उसमें इन्वेस्ट करने के लिए सो, दो बार सोचते हैं कि उनको लगता है कि उसका एसेट अंडर मैनेजमेंट ज़्यादा हो गया है। आप देखेंगे यहाँ पर कोटक फ्लेक्सी कैप का 36,000 करोड़ के आसपास हो चुका है एसेट अंडर मैनेजमेंट, और शायद ये जो पिछले एक डेढ़ साल की अंडर परफॉर्मेंस इसकी दिखती है वो अब ये फंड अपना जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है इतना ज़्यादा उसको हैंडल नहीं कर पा रहा है और उसकी वजह से शायद ये फंड अब रिटर्न्स जनरेट नहीं कर पा रहा है। एक्सपेंस रेशो हालांकि बहुत ज़्यादा हायर साइड पे इसकी नहीं है, 0.64% की है, जिसको आप काफ़ी रीजनेबल मान सकते हैं। तो दोस्तों ये थे वो कुछ फंड्स जो मैंने सोचा कि आज आपको दिखाता हूं, जहां पर मोस्टली एक्सपेंस रेशो भी ज़्यादा थी, एसेट अंडर मैनेजमेंट भी ज़्यादा है और जो परफॉर्मेंस है वो भी एक लॉन्ग टर्म में कम अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। तो दोस्तों आप भी जितने भी आपके म्यूचुअल फंड्स हैं उसकी एक बारी परफॉर्मेंस रेगुलरली बेसिस पे ज़रूर चेक करिए और कोशिश करिए कि जो फंड लॉन्ग टर्म में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं उनसे आप जल्दी से जल्दी निकल पाए। मेरी तरफ से दोस्तों बस इतना ही। मैं कोशिश करूंगा एक एक करके हर कैटेगरी ऑफ म्यूचुअल फंड में ये वाली वीडियो बनाऊं ताकि आप लोगों को और बेटर आइडिया मिले। आज बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।